हाय, मैं हूं मोहित, आप देख रहे हैं technical vats. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं फाइव बेस्ट फ़ोन के बारे में जिसे आप लोग खरीद सकते हो अंडर 15,000 में, इसी बिग सेविंग डे सेल में या फिर इसी summer sale में, वे भी डिस्काउंट में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं सिर्फ 4G फ़ोन के बारे में। अगर आप लोगों को 5G फ़ोन रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए तो आप लोग नीचे कमेंट में मुझे ज़रूर बताना। तो दोस्तों मैं जिस फ़ोन के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं सारे फ़ोन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप लोगों को फ़ोन खरीदना है तो आप लोग यहाँ पे मेरे लिंक से बाय कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप लोगों को यहाँ पे पूरी जानकारी चाहिए कि आप लोगों के लिए अंडर 15,000 में बेस्ट फ़ोन कौन सा होने वाली है, तो हाँ, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो आइए दोस्तों आज की इस वीडियो को हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला यहाँ फ़ोन निकल के आता है Redmi Note 10 Pro। वैसे इस फ़ोन का अभी आप लोगों को प्राइस दिखने वाला है अमेजोन पे सत्रह हज़ार रुपये, लेकिन दो हज़ार रुपये का आप लोगों को कूपन अप्लाई करना है तो आप लोग यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये से बाय कर सकते हो। अगर आप लोग यहाँ पे ICICI का क्रेडिट कार्ड या फिर शायद डेबिट कार्ड में डिस्काउंट है डेढ़ हज़ार का, आप लोग यहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। अगर आप लोग यहाँ पे कार्ड लगाते हो तो साढ़े तेरह हज़ार रुपये से बाय कर सकते हो। तो आइए जान लेते हैं कि इसमें हम लोगों को फीचर्स क्या क्या मिलता है। तो ये ग्लास बैक के साथ आता है। वहीं दोस्तों मैं डिस्प्ले के बारे में बात करूँ तो इसमें हम लोगों को देखने को मिलता है full H D plus one twenty hertz का एमोलेड वाला डिस्प्ले, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा पंच होल के साथ। वहीं दोस्तों मैं रियर कैमरा के बारे में बात करूं तो क्वाड कैमरा का सेटअप हम लोगों को इस फोन में देखने को मिल जाता है। 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा, बाकी 5 मेगापिक्सल का और जो चौथा कैमरा मिलता है 2 मेगापिक्सल का। और इसमें हम लोगों को प्रोसेसर भी तगड़ा मिलता है, स्नैपड्रैगन का seven thirty two G processor, side mounted fingerprint sensor के साथ आता है, प्लस फेस अनलॉक का सिस्टम मिलता है, पाँच हज़ार एम एच का बैटरी, थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग। तो दोस्तों ये सारा फीचर्स हम लोगों को देखने को मिल जाता है। अगर दोस्तों आप लोगों को अंडर 15,000 में फ़ोन खरीदना है तो अभी मेरे विचार से आप लोगों को यहाँ पे Redmi Note 10 Pro को बाय करना चाहिए। हाँ, ये एक साल पुराना हो चुका है, लेकिन अंडर 15,000 में बेस्ट फ़ोन ये निकल के आता है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा नेक्स्ट फ़ोन आता है Poco M4 Pro। जब ये फ़ोन इंडिया में लॉन्च हुआ था तो इसका प्राइस रखा गया था पंद्रह हज़ार रुपये से, लेकिन दोस्तों अभी आप लोग इसको COD में खरीद सकते हो चौदह हज़ार रुपये से। अगर दोस्तों प्रीपेड में खरीदते हो तो तेरह हज़ार रुपये से बाय कर सकते हो। अगर आप लोग यहाँ पे SBI का क्रेडिट कार्ड लगाते हो तो बारह हज़ार रुपये से खरीद सकते हो। बारह हज़ार रुपये में ये बेस्ट डील आप लोगों के लिए हो सकती है। तो आइए जानते हैं कि इस फोन में हम लोगों को फीचर्स क्या क्या देखने को मिलता है। नाइन्टी हर्ट्ज का full H D plus AMOLED display मिलता है, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी विथ पंच होल। वहीं दोस्तों मैं रियर कैमरा के बारे में बात करूं तो Poco M4 Pro आता है 64 मेगापिक्सल के साथ ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ। और जो इसमें प्रोसेसर मिलता है हम लोगों को मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स प्रोसेसर, मतलब कि इसमें आप लोगों को गेमिंग परफॉर्मेंस बेस्ट मिलने वाला है। मैं ट्वेल्व थाउजेंड के हिसाब से आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आता है, प्लस हम लोगों को पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिलता है, थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग, और ये लाइट वेट के साथ आता है, मतलब कि इसका जो वेट निकल के आता है वन एटी ग्राम। तो दोस्तों मेरे विचार से आप लोग इस फोन को भी यहाँ पे ले सकते हो बारह हज़ार रुपये में।
या फिर दोस्तों बारह हज़ार रुपये में आप यहाँ पे Realme 8 को बाय कर सकते हो बिग सेविंग डे सेल में। SBI का आप लोग यहाँ पे डेबिट कार्ड लगाते हो तो आप लोगों को चार हज़ार का ऑफ मिल जाएगा। या फिर, या फिर दोस्तों आप लोग यहाँ पे Redmi note 10s को बाय कर सकते हो इसी summer sale में मात्र ग्यारह हज़ार रुपये में। इसमें भी आप लोगों को कूपन से ऑफ मिल जाएगा या फिर आप लोगों को यहाँ पे कार्ड से ऑफर मिल जाएगा। जो आप लोगों को यहाँ पे फीचर्स देखने को मिलता है Poco M4 Pro में, आप लोगों को यहाँ पे सेम लगभग लगभग सेम फीचर्स मिलने वाला है Realme 8 में और Redmi Note 10s में। यहाँ पे आप लोगों को ये दोनों फ़ोन में अंतर क्या देखने को मिलता है, इसमें भी हम लोगों को एमोलेड डिस्प्ले मिलता है लेकिन 60 हर्ट्ज डिस्प्ले के साथ Realme 8 में और Redmi Note 10s में। लेकिन दोस्तों Realme 8 में हम लोगों को इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट मिलता है, तो ये आप लोगों को यहाँ पे बेनिफिट मिलता है Realme 8 में। Poco M4 Pro में हम लोगों को MediaTek का G96 processor मिलता है, लेकिन Realme 8 में या फिर Redmi Note 10s में हम लोगों को MediaTek का G95 processor मिलता है, जो कि यहाँ पे ज़्यादा डिफरेंस आप लोगों को देखने को नहीं मिलता है। सेम पाँच हज़ार एम एच का बैटरी मिलता है, 30 वाट का और 33 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है हम लोगों को Realme 8 में और Redmi Note 10s में, जो कि दोस्तों ये भी बेस्ट डील हो सकती है आप लोगों के लिए बारह हज़ार रुपये में या फिर ग्यारह हज़ार रुपये में। आप लोगों को ये तीनों फ़ोन में ज़्यादा कुछ अंतर देखने को नहीं मिलने वाला है, थोड़ा बहुत आप लोगों को अंतर देखने को मिल जाएगा। जैसे कि हम लोगों को डुअल स्पीकर मिलता है Poco M4 Pro में या फिर Redmi Note 10s में, Realme 8 में नहीं, मतलब आप लोगों को यहाँ पे थोड़ा बहुत ही अंतर देखने को मिलता है। मैंने ये तीनों फ़ोन के बीच में कंपैरिजन कर दिया है, मतलब कि अलग-अलग मैंने कंपैरिजन वीडियो डाला है इस चैनल पे, आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग जाके चेक कर सकते हो। तो दोस्तों ये रहा हमारा 5 बेस्ट फ़ोन। चलिए मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे एक और बता देता हूँ। तो दोस्तों हमारा छठे नंबर में आता है iqoo Z6। इसमें हम लोगों को क्या-क्या फीचर्स मिलता है, इसमें भी हम लोगों को फुल एच डी प्लस के साथ एमोलेड वाला डिस्प्ले मिलता है, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, लेकिन इसमें हम लोगों को वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिलता है, 50 मेगापिक्सल के साथ triple rear camera, Snapdragon 680 processor और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, पाँच हज़ार एम एच का बैटरी, 44 वाट का फास्ट चार्जिंग। और दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे क्या चाहिए, जब ये फ़ोन हाल ही में इंडिया में लॉन्च हुआ था तो इसका प्राइस रखा गया था साढ़े चौदह हज़ार रुपये, लेकिन दोस्तों आप लोग यहाँ पे कूपन अप्लाई करके तेरह हज़ार रुपये में बाय कर सकते हो। अगर आप लोग यहाँ पे ICICI का कार्ड या फिर RBL बैंक का कार्ड और एक कौन सा कार्ड था मुझे याद नहीं है, ये सारा कार्ड लगाते हो तो आप इस फ़ोन को बारह हज़ार रुपये में बाय कर सकते हो। तो दोस्तों ये था मेरे हिसाब से बेस्ट फ़ोन अंडर 15,000 में। और 9 से दस हज़ार रुपये में आप लोगों को एक फ़ोन खरीदना है तो आप लोग इस फ़ोन को खरीद सकते हो। कौन सा? इन्फिनिक्स नोट 11। इसमें भी हम लोगों को एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, प्लस हम लोगों को जी एटी एट प्रोसेसर मिलता है। या फिर दोस्तों आप लोग यहाँ पे मोटोरोला का फ़ोन ले सकते हो। कौन सा फ़ोन है मैं डिस्प्ले में शो कर दूंगा। इस फ़ोन में भी हम लोगों को एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, जी एटी फाइव प्रोसेसर मिलता है, तो आप लोगों को ग्यारह हज़ार रुपये में ये मिलने वाला है। दस हज़ार रुपये में आप लोग यहाँ पे इस फ़ोन को कार्ड से ले सकते हो और इन्फिनिक्स नोट 11 आप लोग यहाँ पे कार्ड से साढ़े नौ हज़ार रुपये में ही ले सकते हो। तो दोस्तों फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हाँ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलना। तब तक के लिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।